Hyperbola के वैल्यूज आपको दिखने में तकरीबन सेम लग रही हैं, टू ए, अच्छा यहाँ मैंने लिखा ही नहीं है, ये हो जाएगा, अल्लाह भला करे, चलो मैं ब्लू से ही लिख रहा हूँ, टू ए और ये हो जाएगा टू बी, जैसे उसमें था ना सेम इसमें वही है, बस हल्की फुल्की चीज़ें चेंज हैं। अब बात करते हैं Hyperbola की। देखो Hyperbola कैसे आता है आपको पता है। Hyperbola पहली बात दो आते हैं, एक ये पूरा Hyperbola आया हुआ है, एक ये पूरा Hyperbola आया हुआ है, ठीक है। मैं इस Hyperbola को ना पहले मिटा देता हूँ Ellipse को यहाँ से, क्योंकि आपको अभी समझ नहीं आ रहा Hyperbola में हो क्या रहा है, क्योंकि एक साथ मैंने चीज़ लें लिखी हुई है ना, समझने में मसला होगा। देखो सीन ये है कि Hyperbola कब आता है, जब आप डबल राइट सर्कुलर कोन को किस तरह कट करते हो, इस तरीके से कट करते हो कि दोनों आ, जो नैप हैं डबल राइट सर्कुलर कोन के वो कट हो जाए, ठीक है, और वर्टेक्स से पास ना हो बस, क्योंकि वरना वो डीजनरेट वाला केस बन जाएगा। तो इस तरीके से Hyperbola आ जाता है। तो Hyperbola को हम ड्रॉ करते हैं सबसे पहले, बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, ये Hyperbola है, दो Hyperbola इस शेप के आपको मिल जाएंगे, ठीक है। वैसे एक खुला हुआ नहीं होता, ये मैंने काफ़ी कम बनाया, इस तरह बिल्कुल खुला हुआ होता है, जैसे ये ना काफ़ी हद तक खुला हुआ होता है ये, मतलब Parabola कम खुला होता है और Hyperbola ज़्यादा खुला हुआ होता है। ये Hyperbola और Parabola में फ़र्क है। बहरहाल अगेन वही बात, सबसे बेसिक बात है, Parabola सॉरी Hyperbola अपने एक्सिस से जिस पॉइंट पे मिल रहा है उसको आप वर्टेक्स बोलोगे, आपको दो वर्टेक्स मिल जाएंगे। Hyperbola में भी दो ही एक्सिस होते हैं, ये वाला एक्सिस और ये वाला एक्सिस। अच्छा अब ये वो वाला एक्सिस है जिस पे Hyperbola मिल ही नहीं रहा, तभी इसको हमने नाम दिया हुआ कॉन्जुगेट एक्सिस का। ये वो एक्सिस है जिस पे Hyperbola मिलता नहीं है, एक फर्जी एक्सिस है, ठीक है। बाकी मैं मजीद डिस्कस करूंगा कि इसकी लेंथ आप कैसे निकालोगे, क्या सीन होगा। ये आपके पास पूरा Hyperbola आ गया, ठीक है। तो इस वाले एक्सिस को आप बोलते हो ट्रांसवर्स एक्सिस और इस वाले एक्सिस को बोलते हो कॉन्जुगेट एक्सिस, ठीक है। टुगेदर आप इनको प्रिंसिपल एक्सिस बोल देते हो। बहरहाल तो ये वर्टेक्स आ गया और ये सेंटर है Hyperbola का। यहां भी कंसीडर कर लो, ये पूरा डिस्टेंस ए के बराबर है, तो इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ए कॉमा जीरो। एक यहाँ पे फोकस होगा, एक यहाँ पे फोकस होगा, दो हैं तो आप फोसाई बोल दोगे इसको, एफ ओ सी आई। और यहां से लेके यहां तक पूरा डिस्टेंस सी के बराबर है, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद आ, क्या बनाएंगे हम, एक यहाँ पे आपको डायरेक्ट्रिक्स मिलेगी, ठीक है, एक आपको यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स मिलेगी। अगेन ये लाइन जो है ये पैरेलल टू वाई एक्सिस है ना डायरेक्ट्रिक्स, तो इनकी इक्वेशन में एक्स आएगा और इस वाई एक्सिस और इस लाइन के दरमियान डिस्टेंस जो है वो ए अपॉन ई है। अगेन डेरिवेशन से आया है, उसमें जाने की जरूरत नहीं है। X equal to A upon E आ जाएगा। ये वाई एक्सिस के लेफ्ट की तरफ है तो ये हो जाएगा x equal to minus A upon E. तो अभी तक इतनी डायग्राम आपने समझ ली है। सेंटर इसका फिलहाल ओरिजिन के ऊपर है, that's why zero comma zero हुआ है।
देखो अब मसला आ रहा है थोड़ा, ठीक है। अच्छा फोकस के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, अगर ये पूरा सी है, फोकस को हम ऐसे लिखते हैं नॉर्मली, तो ये सी कॉमा जीरो हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस सी कॉमा जीरो, और वर्टेक्स हो जाएगा माइनस ए कॉमा जीरो, जो मैंने बोर्ड पे लिखा हुआ है पूरा ये, ठीक है। अब होता ये कि अगर Hyperbola को आप इनफाइनाइट तक लेके जाओ, इसकी बेस्ट एग्जाम्पल ये है कि आप जो मैंने ग्राफिंग ऐप बताई हुई है ना डेस्मॉस के नाम से, आप क्या करना, आप उसमें Hyperbola को ड्रॉ करना। जब आप उसमें Hyperbola को ड्रॉ करोगे और जूम इन करते जाना, ठीक है, जूम इन नहीं जूम आउट करते जाना, मतलब उस ग्राफ को छोटा करता जाना पूरा, ठीक है। इस तरह आप जूम इन करते हो ना शायद, और इस तरह जूम आउट कर रहे होते हो करके, तो आप जूम आउट करते जाना Hyperbola ग्राफ को। एक वक्त आएगा जब आपने इतना जूम कर लिया कि जब आप एक्स एक्सिस पे आपको हज़ारों में वैल्यूज़ नज़र आ रही होंगी, दो हज़ार, चार हज़ार, क्योंकि आपने इतना छोटा कर लिया कि अब वैल्यूज़ बहुत बड़ी नज़र आ रही है वहाँ पे। तो आप ये ऑब्जर्व करोगे कि Hyperbola ऑलमोस्ट इस तरह नज़र आएगा आपको। ये आप करके देख लेना तब आपको समझ आएगा, अभी समझ नहीं आएगा। मैं एक इक्वेशन दे रहा हूँ, ज़रा इसको ड्रॉ करके देख लेना। इक्वेशन है भाई x square minus y square equal to two कर लेते हैं, इसको फाइव कर लेते हैं, equal to one. X square upon two minus y square upon five equal to one. ये चलो मैं सिंपल दे देता हूँ, ये आप क्या फ्रैक्शन में लिखोगे, five x square minus two y square equal to equal to क्या करें हम, इक्वल टू लेट से टेन कर देते हैं, ठीक है। अब ज़रा करके देखना, आप इस इक्वेशन को ड्रॉ करना, आपके पास एक Hyperbola आ रहा होगा, उस Hyperbola ही आ रहा होगा क्योंकि नेगेटिव किया है ना, उसको आप जूम आउट करते जाना और आप उसको ऑब्जर्व करोगे कि अगर आप इतना ज्यादा उसको जूम आउट कर लोगे तो आपको इस टाइप की दो लाइन नजर आ रही होंगी, ठीक है। ये क्या चक्कर होता है, देखो चक्कर ये होता है कि Hyperbola का ग्राफ मैंने बताया था बहुत ज्यादा खुला हुआ होता है, Parabola का थोड़ा कम खुला हुआ होता है, मतलब उसमें कर्व पार्ट ज्यादा होता है, Hyperbola में कर्व पार्ट कम होता है। यार तभी तो इसेंट्रिसिटी का कॉन्सेप्ट बताया था कि इसेंट्रिसिटी का मतलब होता है कि कोई शेप सर्किल से कितना दूर है, सर्किल के कर्व से कितना दूर है। वो Ellipse जो है वो सर्किल के कर्व के करीब तरीन होता है, Parabola में फिर थोड़ा कर्व होता है, Hyperbola में और कर्व खत्म हो जाता है, तो आहिस्ता आहिस्ता एसेंट्रिसिटी बढ़ती जाती है ना, और स्ट्रेट लाइन के अंदर तो कर्व ही नहीं होता, तो उसकी एसेंट्रिसिटी तो खैर इनफाइनाइट हो जाती है। यही तो रीजन है। तो आप जब जूम आउट करोगे आप देखोगे यार ये दो स्ट्रेट लाइन लग रही है मुझे, ऐसी स्ट्रेट लाइन जो ओरिजिन से पास कर रही है। अच्छा वो बाइसेक्ट कर रही है नहीं कर रही, मतलब जरूरी नहीं है कि वो बाइसेक्ट करेंगी फर्स्ट और थर्ड को और ये सेकंड और फोर्थ को, वो किसी तरह भी बन सकती हैं, वो इस तरह भी हो सकती हैं, एक लाइन इस तरह बनी हो, एक लाइन इस तरह बनी हो, जिस डिफरेंट तरीके से बन सकती है, ठीक है। तो आपको दो स्ट्रेट लाइन नजर आएंगी जो ओरिजिन से पास कर रही होंगी, ठीक है। That's why हम क्या कहते हैं कि ये जो Hyperbola का ग्राफ है, ये जो Hyperbola कर्व होता है ना, अगर आप इसको बढ़ाते जाओगे ना तो ये एक स्ट्रेट लाइन के पास अप्रोच कर रहा होगा। वो स्ट्रेट लाइन क्या है, ये वाली। अच्छा, जब आप जूम आउट करोगे तो ये स्ट्रेट लाइन बनेगी नहीं, दिखने में लग रही होगी आपको, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन बनेगी नहीं, दिखने में लग रही होगी। वो इसलिए क्योंकि Hyperbola अगर आप जैसे ही आप बढ़ाते जाओगे ना तो ये ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट लाइन बनता जाएगा, ठीक है। मैं ऑलमोस्ट का वर्ड यूज कर रहा हूं, मैं एग्जैक्ट नहीं कह रहा कि स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, ठीक है। तो आप ये ऑब्जर्व करोगे कि ये ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन, ये जो स्ट्रेट लाइन है ना, इस जैसा बनता जाएगा ये, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली स्ट्रेट लाइन बनेगा नहीं है, ये इस स्ट्रेट लाइन के बिल्कुल करीब हो जाएगा। मतलब आपको ऐसा लगेगा जैसे जूम आउट करके आपको लग रहा था कि यार ये स्ट्रेट लाइन ही है, लेकिन वो हकीकत में स्ट्रेट लाइन नहीं होगी, वो दिखने में लग रही होगी आपको, ठीक है। तो Hyperbola के केस में दो ऐसी स्ट्रेट लाइन मिलती हैं जिन पे आपको लगता है कि आपका ग्राफ पहुंच गया है, मतलब इनफैक्ट आपका ग्राफ वही स्ट्रेट लाइन है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, आपका ग्राफ उस स्ट्रेट लाइन के बहुत करीब होता है, ठीक है। तो इसको आप क्या बोलते हो, asymptotes, A S Y M P T O T E S, asymptotes. Asymptotes वो लाइन होती है जो कर्व के बिल्कुल पास होती है और उसको फॉलो कर रही होती है, लेकिन कभी टच नहीं करती उसको, मतलब कर्व और लाइन वो इंटरसेक्ट नहीं करते, लेकिन ऑलमोस्ट उनके दरमियान डिस्टेंस जो है वो जीरो के बराबर होता है। तो यही केस Hyperbola के अंदर होता है कि आपको दो एसिम्प्टोट मिलते हैं, एक एसिम्प्टोट तो ये है और एक एसिम्प्टोट आपको ये वाला मिल जाता है। तो दूर से देखने में लगेगा कि आपको यार ये स्ट्रेट लाइन और कर्व ऑलमोस्ट मिल गए। अगर आप इस स्ट्रेट लाइन को भी ड्रॉ करोगे ना तो जब आप जूम आउट करोगे आपको लगेगा मिल गए हैं, लेकिन जब आप इसको जूम इन करते जाओगे तो तब आपको पता चलेगा नहीं, इनके दरमियान डिफरेंस है कुछ, ठीक है। तो वो दिखने में लग रहा होता है लेकिन एग्जैक्ट होता नहीं है, इसलिए क्योंकि Parabola सॉरी Hyperbola और स्ट्रेट लाइन के दरमियान ऑलमोस्ट डिस्टेंस जीरो के पास है। तो ये तो कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया एसिम्प्टोट। अच्छा, ये सिर्फ Hyperbola के अंदर होता है, Parabola में अगर आप जूम आउट करके देखना आपको कोई ऐसी फीलिंग नहीं आएगी, ठीक है, आपको वो कर्व ही लगेगा Parabola में। लेकिन Hyperbola क्या इस टाइप का कर्व है कि उसमें आपको इस टाइप की स्ट्रेट लाइन लग रही होती है। तो हम फिर एज्यूम करते हैं, हम ये बोलते हैं कि भाई ये वो परफेक्ट स्ट्रेट लाइन है। Hyperbola स्ट्रेट लाइन बनेगा तो नहीं ना, लेकिन ये वो स्ट्रेट लाइन है जो Hyperbola बनने की कोशिश कर रहा है, बन नहीं रहा लेकिन कोशिश कर रहा है, मतलब ऑलमोस्ट इनके बराबर हो गया है लेकिन फिर भी हल्का फुल्का डिस्टेंस है। अब एसिम्प्टोट की कहानी मैंने आप लोगों को बता दी। इक्वेशन ऑफ एसिम्प्टोट ये कैसे निकालोगे, कंसीडर करो मैं यहाँ पे एसिम्प्टोट बनाता हूँ एक, और एक यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है। अगर इक्वेशन बोली जाए तो देखो ये ओरिजिन से पास कर रहे हैं, इसमें कांस्टेंट नहीं होगा। आ, एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म होती है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, जिसमें प्लस बी आता है। अब जब ये ओरिजिन से पास कर रहे हैं तो बी जीरो हो जाएगा। तो इक्वेशन क्या हो जाएगी स्ट्रेट लाइन की, y equal to m x. Just आपको यहाँ पे स्लोप निकालना है। स्लोप कैसे निकालोगे, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है। सेंटर से लेके यहां तक का डिस्टेंस ए के बराबर था, ठीक है। आप एक यहां पे, अच्छा इस इक्वेशन निकालने से पहले एक और चीज समझ लो, वो एक और ये है कॉन्जुगेट एक्सिस से रिलेटेड कि ये जो वर्टेक्स है ना, इस वर्टेक्स पे, अच्छा यहाँ पे मैंने लेटस रेक्टम नहीं बनाया इस फिगर में, ठीक है। अगर आप लेटस रेक्टम बनाना चाहो तो बना लो, यहाँ पे बनेगा, मतलब फोकस से आप एक लाइन बनाना इस तरह, इस तरह आपको एक लेटस रेक्टम मिल जाएगा जो Hyperbola के दो पॉइंट को टच कर रहा है और ट्रांसवर्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर होगा और फोकस अभी पास कर रहा है। तो एक लेटस रेक्टम यहाँ मिलेगा, एक आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। बहरहाल आप क्या करो, ये जो ए पॉइंट है ना, इस पे आप एक लाइन बनाओ परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस, ठीक है। इस ए पॉइंट पे आप एक लाइन बनाओ जो परपेंडिकुलर हो किसके, एक्स एक्सिस के, बिल्कुल इस ए पॉइंट पे, और इसको आप ऊपर एक्सटेंड कर दो। सेम काम यहां पे भी करो कि ए पे आप एक लाइन बनाओ, ठीक है, इस तरीके से कि आप इसको ऊपर एक्सटेंड कर दो। कहां तक रोकोगे आप? उस पॉइंट तक रोकोगे जहां तक ये लाइन एसिम्प्टोट से मिल ना जाए। इस पॉइंट पे मिल रही है, इसी तरह नीचे इस पॉइंट पे मिल रही है, यहां पे मिल रही है, यहां पे मिल रही है। जैसी ही स्ट्रेट लाइन एसिम्प्टोट से मिल जाएगी वहां पे आप रुक जाओगे, ठीक है। तो अभी आपके पास ये वाली शेप बनी है कि यहां पे मिली है, यहां पे मिली है, ठीक है, आप रुक गए हो स्ट्रेट लाइन। उसके बाद आप इनको आपस में ज्वाइन कर दो, आपने ज्वाइन कर दिया तो देखने में आपको रेक्टेंगल मिल रहा है पूरा, ठीक है। स्क्वायर किसी केस में हो सकता है लेकिन हर केस में स्क्वायर नहीं होगा, हाँ रेक्टेंगल होगा। सिर्फ एक केस में स्क्वायर होगा, उसको आप रेक्टेंगुलर Hyperbola बोलते हो, वो भी हम डिस्कस करेंगे बाद में, ठीक है। तो एक रेक्टेंगल मिल गया। ये रेक्टेंगल इस जो कॉन्जुगेट एक्सिस है जिस पॉइंट पे टच कर रहा है उस पॉइंट को आप नोट कर लो, और ये दो पॉइंट होंगे आपके कॉन्जुगेट एक्सिस के एंड पॉइंट। अगर आप लेंथ ऑफ कॉन्जुगेट एक्सिस पूछो ना तो देखो पहले तो कॉन्जुगेट एक्सिस Hyperbola से मिल ही नहीं रहा, तो ये दो एंड पॉइंट कैसे आए? ये इस तरीके से आए कि आपने इस टाइप का एक रेक्टेंगल बना लिया, ये रेक्टेंगल अपने कॉन्जुगेट एक्सिस से जिस पॉइंट पे मिल रहा है उनको आपने मार्क कर लिया। उसके बाद आपने बोल दिया भाई सेंटर से लेके यहां तक का डिस्टेंस बी है, तो इधर भी बी आ गया और इधर डायरेक्शन की वजह से माइनस बी आ गया, ठीक है। इस तरीके से आपके पास बी और कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ आप निकालोगे। तो लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस अगर मैं पूछूं तो ये लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस है, यहां से लेके ये पूरी, ये ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ है। इतना ए के बराबर है, इतना भी ए के बराबर है, तो टोटल कितना हो जाएगा, टू ए के बराबर हो जाएगा। और अगर मैं पूछूं कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ तो ये पूरा डिस्टेंस बी है, ये पूरा डिस्टेंस बी है, तो टोटल क्या हो जाएगा, टू बी के बराबर। अब आ जाओ जो हम चीज समझ रहे थे आ, किसकी, एसिम्प्टोट की इक्वेशन समझ रहे थे हम। अच्छा सेमी अगर आप करोगे तो सेमी ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ ए हो जाएगी, सेमी कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ बी हो जाएगी, ठीक है। अब एसिम्प्टोट की इक्वेशन कैसे निकालोगे? देखो अगर ये वाला पूरा डिस्टेंस जो है ये अगर ए के बराबर है तो ये वाला पूरा डिस्टेंस अभी आपने क्या लेट किया है, बी के बराबर। ये पूरा डिस्टेंस ये पूरा ए के बराबर है और ये पूरा डिस्टेंस बी के बराबर है, तो ये वाला डिस्टेंस क्या होगा, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, अगर आप यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, उससे पहले एक और चीज समझ लो, जैसे Ellipse में कंडीशन थी ना Ellipse की, इसी तरह Hyperbola में होती है। Hyperbola में बी स्क्वायर बराबर होता है C square minus A square के। Ellipse में था A square minus C square और Hyperbola में है C square minus A square. उसकी रीजन भी है, बी स्क्वायर नेगेटिव नहीं हो सकता ना, किसी नंबर का स्क्वायर नेगेटिव नहीं हो सकता। तो Hyperbola में आपको पता है सी ग्रेटर है, Hyperbola में सी ग्रेटर होता है, जाहिर सी बात है ये पूरा सी है, ये पूरा ए है। फोकस अब बाद में है ना, ये भी चीज आप समझ लो कि फोकस Hyperbola में बाद में होते हैं। अब ये पूरा डिस्टेंस सी है, ये पूरा डिस्टेंस ए है, तो Hyperbola के अंदर सी जो है वो हमेशा ग्रेटर होगा। तभी मैंने बताया था Ellipse वाला कॉन्सेप्ट है, हल्की फुल्की चेंजिंग कर दो। Hyperbola में सी जो है वो हमेशा ग्रेटर होगा ए के, फोकस वर्टेक्स से पहले तो नहीं आ सकता ना, बाद में ही होगा, तो इसका मतलब सी जो है वो ए से ग्रेटर होगा, मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। और ऑब्वियसली सी बी से भी ग्रेटर होगा, ठीक है। अब सीन ये है कि ए जो है वो ए बी से ग्रेटर भी हो सकता है, ए बी से कम भी हो सकता है Hyperbola के अंदर, और ए बी के बराबर भी हो सकता है Hyperbola के अंदर। जब वो बराबर होगा तो उसको आप रेक्टेंगुलर Hyperbola बोलते हो, वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो ये पूरा डिस्टेंस ए था, ये पूरा डिस्टेंस बी था, तो ये हाइपोटेन्यूज कैसे निकालोगे? हाइपोटेन्यूज निकालने का तरीका क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर होता है बेस स्क्वायर, ए का square plus perpendicular square B square कर लेते हैं, ठीक है। तो हाइपोटेन्यूज हो जाएगा A square plus B square. और जरा गौर करो ये root A square plus B square hyperbola के अंदर क्या होता है, इस वाले को कंसीडर करो, इसमें माइनस ए स्क्वायर को उधर ले जाओ तो पॉजिटिव हो जाएगा, और सी क्या होगा यहाँ पे रूट ले लो, तो Hyperbola के अंदर सी होता है square root A square plus B square, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो हाइपोटेन्यूज है ये सी के बराबर ही है, तो ये पूरा डिस्टेंस क्या हो जाएगा, सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि आप यहाँ पे फाइंड करो, आ, असल में हम करना क्या चाह रहे थे, हम ये स्लोप मालूम करना चाह रहे थे इस लाइन का। तो स्लोप मालूम करने का तरीका क्या होता है कि अगर आपको इंक्लिनेशन पता है, कहने का मतलब ये जो इंक्लिनेशन है ना पूरा इस लाइन की, ये पूरी इंक्लिनेशन है भाई, इस इंक्लिनेशन का टेंजेंट ले लो, आपके पास स्लोप आ जाएगा। इंक्लिनेशन आपने पढ़ी होगी, मैंने चैप्टर फोर में बताया था कि अगर एक लाइन इस तरह जा रही है तो भाई ये पूरा इंक्लिनेशन है, अगर आपको इंक्लिनेशन पता चल जाए, इसका टेंजेंट लो, आपके पास स्लोप आ जाएगा। तो ये बेसिकली एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, लेट कर लो ये थीटा पूरा, ठीक है। तो इस पे आप लगा दो टेंजेंट थीटा। टेंजेंट थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर ओवर बेस, ठीक है। तो थीटा यहाँ पे इंक्लिनेशन है, उसका आपने टेंजेंट ले लिया, इसका मतलब ये क्या चीज आ गई आपके पास, स्लोप आ गया। तो इसका मतलब यहाँ पे स्लोप क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए के बराबर हो जाएगा। तो स्लोप की जगह बी अपॉन ए पुट कर दो तो एसिम्प्टोट की इक्वेशन आ जाएगी y equal to b upon x. इसके निकालने के और भी मेथड होते हैं, लेकिन मुझे इजी लग रहा था, मैंने ये बता दिया, क्योंकि इससे हम एक और चीज़ भी देखेंगे बाद में, तो कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पे क्लियर कर दी है। इससे हम देखेंगे एसिम्प्टोट के दरमियान एंगल क्या होता है, तो इसलिए मैंने कहा चलो कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर कर दो ये भी।
अच्छा जी, उसके बाद आ, तो एक इक्वेशन होगी y equal to b upon a x. अब ये भी सेम ही है हर चीज़, लेकिन अब ये नेगेटिव है ना, तो इसका स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा बस। तो इधर आ जाएगा इक्वेशन में y equal to minus b upon a x. ये वाला एसिम्प्टोट जो है इसका स्लोप है तो वही b upon ए, लेकिन लाइन जो है वो लेफ्ट से राइट पे डिक्रीज हो रही है, that's why इसका स्लोप नेगेटिव है। तो उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, y equal to minus b upon a x, और इस लाइन की इक्वेशन हो जाएगी y equal to b upon a x. तकरीबन हर चीज़ मैंने यहाँ पे समझा दी है, और तो कुछ नहीं है। रेक्टेंगल भी बता दिया आपको, कॉन्जुगेट, डायरेक्ट्रिसेस, एसिम्प्टोट्स, और एसिम्प्टोट का स्लोप भी बता दिया कि बी अपॉन ए होगा, एक लाइन एसिम्प्टोट का, दूसरे का slope minus b upon a हो जाएगा, और इक्वेशन भी इनकी बता दी है मैंने। वर्टेक्स हो गया, मैंने लेबल की लेबल भी किया हुआ है, देखना है वर्टेक्स है, इसको मैंने लेबल किया हुआ है, सेंटर है, ये ट्रांसवर्स एक्सिस है, हर चीज़ मैंने आप लोगों को तकरीबन बता दी है। अच्छा, फॉर्मूला वही है एसेंट्रिसिटी का, सी अपॉन ए। अब यहाँ पे Hyperbola में सी किसके बराबर होता है, इसके बराबर, तो सी की जगह मैंने ए पुट कर दिया, ठीक है। और कॉन्जुगेट एक्सिस, तकरीबन हर चीज़ मैंने आप लोगों से डिस्कस कर ली है। अब यहाँ पे मैं एक और बात डिस्कस कर लेता हूँ, और वो बात है कि एसिम्प्टोट का एंगल। मेरे ख्याल में कुछ एक दो चीज़ें और रह गई होंगी। Vertex, centre, transverse, lateral, recta, eccentricity होगी भाई, एसिम्प्टोट और टेबल है। अच्छा, ये पॉइंट मैंने Ellipse और Hyperbola दो में, दोनों में नहीं बताया। एक चीज़ होती है जिसको आप बोलते हो डिस्टेंस बिटवीन फोसाई, फोसाई के दरमियान डिस्टेंस क्या है, मतलब फोकस के दरमियान। तो हाइपर Ellipse में भी यही सीन था कि आपने देखा था कि Ellipse में फोकस यहाँ पे होता था, ये पॉइंट सी है पूरा, मतलब ये लेंथ पूरी सी के बराबर है, इसी तरह ये पूरी लेंथ भी सी के बराबर है, तो टोटल डिस्टेंस बिटवीन फोसाई क्या हो जाएगा, टू सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। Hyperbola में भी ये है, सेंटर से लेके यहाँ तक का पूरा डिस्टेंस सी है, सेंटर से लेके यहाँ तक का पूरा डिस्टेंस सी है, तो डिस्टेंस इन दोनों फोकस के दरमियान क्या हो जाएगा, सी प्लस सी, तो दोनों फोकस के दरमियान डिस्टेंस टू सी के बराबर हो जाएगा। अच्छा जी, उसके बाद और क्या बताना है, ठीक है ठीक है ठीक है, बस एक चीज़ रह गई है और स्लोप आप लोगों को बता दी है, ठीक है। अच्छा, अगर Hyperbola का मुंह चेंज हो जाएगा ना, अगर Hyperbola इस तरह बनेगा, वो भी केस हम डिस्कस करेंगे, मतलब इस तरह Hyperbola ओपन अपवर्ड होगा। अभी तो ये राइट और लेफ्ट की तरफ ओपन हुआ हुआ है ना, अगर सॉरी अप और डाउन की तरफ फोकस होगा ना, आ, इसका मुंह होगा Hyperbola का, तो तब स्लोप का फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, माइनस ए अपॉन बी, मतलब एक का स्लोप हो जाएगा ए अपॉन बी और दूसरे का स्लोप हो जाएगा माइनस ए अपॉन बी, तब आपके इस तरीके से बनेंगे, ठीक है। उसकी रीज़न ही ये है कि अब ये वाली चीज़ जो है ये ए के बराबर हो जाएगी और यहाँ पे जो ट्रायंगल बनेगा ये बी के बराबर हो जाएगा, तो अब ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, इस टाइप की कोई शेप बनेगी जिसकी वजह से आपका स्लोप जो है ना वो उल्टा हो गया पूरा, यहाँ पे बी अपॉन ए, वहाँ पे ए अपॉन बी हो जाएगा। तो वो केस हम डिस्कस कर लेंगे जब ये चेंज होगा, वो वाला केस हम देख लेंगे।
अच्छा, यहाँ पे एक ही चीज़ रह गई है और वो है कि एंगल बिटवीन एसिम्प्टोट्स। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ लो इसको, आता है ये भी। एंगल बिटवीन एसिम्प्टोट का मतलब क्या है कि लेट कर लो एक Hyperbola इस तरह है, एक Hyperbola इस तरीके से है। ये आपने भाई दो एसिम्प्टोट बना लिए, ठीक है। आ, अभी मैंने आपको बताया था रेक्टेंगल कैसे बनाते हो, यहाँ से किस तरह लाइन बनाओ, यहाँ से इस तरह लाइन बनाओ, इसको मिलाओ, इसको मिलाओ। ये पूरा था बी के बराबर, ये पूरा था ए के बराबर और ये पूरा था सी के बराबर। खैर सी का तो मेरे ख्याल में काम नहीं होगा। अब सवाल ये कि एसिम्प्टोट्स के दरमियान एंगल ये वाला कैसे मालूम करोगे? आप सबसे पहले आधा मालूम कर लो। आधा किस तरह मालूम करोगे? आपने मालूम किया हुआ है अभी, ये है ना थीटा पूरा, आधा मालूम कर लेते पहले। थीटा मालूम करना बड़ा इजी है। टेंजेंट थीटा यहाँ पे है बी अपॉन ए, जैसे पहले आपने पढ़ा था। थीटा क्या हो जाएगा? Tangent inverse B upon A. अब ये बस थीटा आया है, जितना ये होगा उतना ही नीचे ये होगा, क्योंकि सेम ही एंगल होंगे ना इनके। ये वाला थीटा और नीचे वाला थीटा, मतलब ये वाला और ये वाला, ये दोनों सेम ही एंगल होंगे, वरना डायग्राम ही टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी। तो ये जो आपने फाइंड किया है नीचे भी उतना ही होगा, तो आप इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो एसिम्प्टोट्स के दरमियान एंगल आ जाएगा two tangent inverse B upon A, ठीक है। अब इसका एक और फॉर्मूला भी है, जरा उसको भी देख लो। एक तो ये वाला फॉर्मूला है, एक और फॉर्मूला भी हम यूज कर सकते हैं यहाँ पे। वो फॉर्मूला है कॉस की फॉर्म में। आपको पता है कॉस थीटा क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस है ए, हाइपोटेन्यूज क्या है? सी। आपने पढ़ा था, मैंने बताया था ई जो है वो सी अपॉन ए होता है और सी क्या हो जाएगा? ए ई के बराबर हो जाएगा। ए को उधर ले जाओ, ठीक है। तो सी की जगह आप पुट कर सकते हो ए ई। ए से ए कैंसिल हो जाएगा, कॉस थीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन ई के, थीटा बराबर हो जाएगा cos inverse one upon E के। तो सेम ये थीटा जो इतना एंगल है ना, ये इसके बराबर भी हो सकता है cos inverse one upon E. अगर पूरा निकालना है, पूरा एंगल एसिम्प्टोट के दरमियान ये कंप्लीट एंगल, तो ये कैसे निकालोगे आप? Two cos inverse one upon E. अच्छा, फिगर में पहले मैं थीटा इतना सा बना रहा हूँ, ठीक है, फिर उस थीटा को मैं इस तरह एक्सटेंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये नहीं समझना कि पहला थीटा ये था, अब सेम थीटा बड़ा हो गया। तो मैं जल्दी जल्दी में समझा रहा हूँ, बताने चाह रहा हूँ कि शुरू में इतना सा निकालो, फिर उसको इतना एक्सटेंड कर दो टू से मल्टीप्लाई करके, तो ये एसिम्प्टोट के दरमियान जो थीटा एंगल है पूरा, ये इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं क्लियर करता हूँ, अगर आपने कैलकुलेटर में सेक इनवर्स टू निकालना हो तो बड़ा अच्छा सवाल है, किसी को भी नहीं आता होगा। सेक इनवर्स टू आप लोगों को नहीं पता। अब कुछ स्टूडेंट ये कहेंगे कि one upon cos inverse put कर दो, लेकिन वो कॉन्सेप्ट गलत हो जाएगा, ठीक है। सेक इनवर्स अगर कैलकुलेटर से निकालना है ना, तो इसका मेथड क्या होता है कि आप कॉस इनवर्स लिखो और टू है ना तो रेसिप्रोकल कर दो वन अपॉन टू। जो सेक इनवर्स टू की वैल्यू होगी वही कॉस इनवर्स वन अपॉन टू की वैल्यू हो जाएगी, ये तरीका होता है।
मतलब सेक इनवर्स के अंदर जो लिखा हुआ है और कॉस इनवर्स के अंदर रेसिप्रोकल कर दो, तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। तो वही कॉन्सेप्ट है, अगर इस कॉस इनवर्स को सेक इनवर्स में चेंज करना है तो जो अंदर लिखा हुआ है रेसिप्रोकल कर दो। वन अपॉन ई का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, ई अपॉन वन, या खाली ई लिख दो, ठीक है। तो एंगल बिटवीन एसिम्प्टोट क्या आ जाएगा, सेक इनवर्स की फॉर्म में टू सेक इनवर्स और आगे ई मतलब इसेंट्रिसिटी, ठीक है। तो एंगल बिटवीन एसिम्प्टोट वाला टॉपिक भी कंप्लीट कर दिए। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका टेबल देखेंगे ताकि मजीद हमारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाएं, ठीक है बच्चों। फिर कोई सवाल हो पूछ लो, कोई चीज़ मिस होगी होगी तो मैं कोशिश करूँगा बता दूँ, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।